अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने वाली हूँ paye ka salan। फ्रेंड्स, सर्दियाँ चल रही हैं तो महीने में एक बार paye हमें ज़रूर खाने चाहिए, क्योंकि इससे हमारी हड्डियाँ बहुत ज़्यादा मजबूत होती हैं और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो paye ले लिए हैं और इसको अच्छे से धो लिया है। इस पर बाल वगैरह जो भी लगे होते हैं उसको अच्छे से साफ़ करने होते हैं। तो यहाँ पे ये बफेलो के paye हैं, मैंने यहाँ पे दो paye ले लिए हैं और इसको अच्छे से धो के अभी कुकर में डाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सारे कुकर में डाल लिए हैं। तो यहाँ पे मैं एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल दूँगी इसमें और एक लीटर के लगभग इसमें हमें पानी डालना है। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है। तो ये देखिए इसके ऊपर तक पानी हो गया है इसमें, क्योंकि इसको गलने में थोड़ा टाइम लगता है, 20 से 25 मिनट गलाना है हमें इसको। तो अभी इसमें हम कुछ डाल देंगे खड़े गरम मसाले, दो तीन तेज़ पत्ता, एक यहाँ पे दालचीनी का पीस, साथ में डाल दूंगी मैं दो तीन इलायची, काली मिर्च और साथ में आधा चम्मच इसमें हमने ज़ीरा डाल दिया है और एक चम्मच डाल देंगे इसमें हम हल्दी, तो इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। तो बस ये सारी चीज़ें इसमें डालनी है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे एक बार। तो यहाँ पे मैंने इसको मिक्स कर लिया है। तो अभी इसका हम ढक्कन लगा देंगे और इसको 20 से 25 मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। तो बस यहाँ पे मैंने इसको ढक्कन लगा दिया है और 20 से 25 मिनट के लिए इसको पकने के लिए रख देंगे गैस के ऊपर। ये देखिए मैंने यहाँ पे रख दिया है। तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे 10-15 मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। ये देखिए काफ़ी सारा लहसुन लिया है मैंने, साथ में अदरक ले लिया है थोड़ा सा, और यहाँ पे 3-4 प्याज हैं। तो ये प्याज मैं इसमें कट करके डाल दूँगी, इसका पेस्ट बनाना है और बाकी की हमें जो कटी हुई रखी हुई है इसको फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैं इसको काट के डाल दूँगी। तो इसका मैं यहाँ पे पेस्ट बना के तैयार कर लूँगी। और ये जो बची हुई प्याज है इसका हमें फ्राई करनी है इसको। तो इस तरह से अच्छे से हाथ से अलग-अलग कर देंगे तो बहुत जल्दी से ये प्याज फ्राई हो जाएगी। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने पेस्ट बना के रख लिया है। और अभी इसी में हम ऐड कर देंगे यहाँ पे 2 चम्मच लाल मिर्च, 2 चम्मच भर के धनिया पाउडर और साथ में यहाँ पे डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पे हम garam Masala इसमें ऐड करेंगे। तो सारे मसाले यहाँ पे हमारे तैयार हो गए हैं। मसाला ये देखिए मैंने एक साथ मिक्स करके रख लिया है। तो अभी इसको हमें अलग-अलग डालने की ज़रूरत नहीं है, मैंने सारे मसाले एक ही जगह मिक्स करके रख लिए हैं। तो अभी साथ में कुछ खड़े गरम मसाले, 3-4 हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, एक जावित्री, 2-3 तेज़ पत्ता। तो यहाँ पे देखिए paye हमारे अच्छे से उबल चुके हैं। तो अभी मैंने इसको खोल लिया है। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से paye हमारे यहाँ पे गल चुके हैं। तो अभी मैंने एक भगोना रख दिया है, उसमें डाल दिया है यहाँ पे एक चम्मच तेल। तो अभी इसमें मैं प्याज डाल के फ्राई कर लूँगी। तो मैं यहाँ पे देख रही हूँ तेल गर्म हुआ या नहीं। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिए और अभी इसको हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लेना है।
फ्रेंड्स, आप एक बार इन पायों को मेरे तरीके से बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पाए बनके तैयार होंगे। तो ये देखिए प्याज भी हमारा यहाँ पे फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे मैं आधा प्याज निकाल लूँगी और कुछ मैं इसी में छोड़ दूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे खड़े गरम मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं। अभी डाल दूँगी मैं इसमें मसाला जो मैंने मिक्स करके रखा हुआ था। तो इसको भून लेंगे हम मसाले को। तो फ्रेंड्स, सर्दियों में सभी लोग पाए खाते हैं क्योंकि इससे हड्डियाँ मजबूत होती हैं। पायों के अंदर बहुत ज़्यादा चिपचिपापन होता है, वो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो एक बार सर्दी के मौसम में ये ज़रूर बनाने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा अच्छे से भुनने लगा है। तो अभी जो हमने प्याज फ्राई करके रखी हुई थी उसको मैं हाथ से अच्छे से क्रश कर लूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एकदम क्रिस्पी हो गई है। तो इसको हाथ से क्रश कर लूँगी। आप इसका ग्राइंडिंग जार में डाल के पेस्ट भी बना सकते हो। तो अभी इसको भी डाल के यहाँ पे चला लेंगे। तो मसाले यहाँ पे अच्छे से भुन चुके हैं। तो अभी जो हमने पाए उबाल के रखे हुए थे वो मैंने इसमें डाल दिए हैं और साथ ही जितना भी पानी था इसमें डाल दिया है। तो यहाँ पे नमक हमारा थोड़ा है, नमक मैं अभी और डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच, और इसको एक साथ मिक्स कर लेंगे। अगर पानी आपका यहाँ पे पायों में कम है तो आप यहाँ पे और ऐड कर सकते हो इसमें, जितना भी आप इसको पतला बनाना चाहते हो। तो मैंने इसको पका लिया और 10-12 मिनट के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितने बढ़िया से यहाँ पे हमारे पाए बनके तैयार हुए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया सा यहाँ पे paye ka salan बनके तैयार हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कर लें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें।